फ्रेंड्स, स्वागत है आज की क्लास के अंदर, class number thirty three depreciation and provisions. इसकी एक ऑलरेडी एक क्लास हो चुकी है जिसमें हमने इसका बेसिक स्ट्रक्चर था Depreciation के बारे में वो जान चुके हैं हम, और उसके लास्ट के अंदर मैंने कुछ आपको मेजर जो यूज आने वाली जो Depreciation रेट्स थी वो मैंने आपको नोट करा दी थी। इसके बाद में आज मैं आपको चार्ट्स आपके साथ में शेयर करने जा रहा हूँ जो यूजुअली हमें कम यूज आते हैं क्योंकि इससे ज़्यादा ये Depreciation रेट होती है तो नॉर्मली हमें एग्जाम क्वेश्चन में लिखी हुई मिलती है। जिस ये रेट ऑफ Depreciation है, जैसे इसमें लिया हुआ है कि कितना क्षेत्र किस किस की यूज आ रहा है, फाइव परसेंट Depreciation लगा है बिल्डिंग के ऊपर, फिर टेन परसेंट है, टेन परसेंट है, इस तरह से कुछ स्ट्रक्चर्स में दिया हुआ है। मैं इसके बारे में डीपली स्टडी नहीं कराऊंगा आपको क्योंकि नॉर्मली ये हमें क्वेश्चन में रेट्स है वो क्वेश्चन में दी हुई मिल जाती है। जो बेसिक रेट्स है वो मैंने लास्ट वाले वीडियो में आपको लिखवा दी है। इसके बाद में ऐसे ये रेट ऑफ पहला जो ब्लॉक है बताया था मैंने कि बिल्डिंग है जो एसेट्स है उसके तीन ब्लॉक होते हैं, तो वन टू थ्री यहाँ ब्लॉक्स दिए हुए हैं, इन तीनों में रेट दी हुई है फाइव टेन और फोर्टी परसेंट। तो कब तो फोर्टी परसेंट, कब टेन परसेंट, कब फाइव परसेंट की रेट है, इसके बारे में इसमें बताया गया है। इसके बाद में फर्नीचर फिटिंग्स की बात करूँ तो उसमें एक समूह था और उसके अंदर बस केवल Depreciation की जो रेट थी वो टेन परसेंट थी, ये मैंने आपको पहले ही नोट करा दी थी। अब इसके अंदर कौन कौन सी चीज़ शामिल है इसके बारे में नीचे डिटेल में इस, इस तरह से हमको दिया हुआ है। अब, अब बात करते हैं आगे इसके बाद में प्लांट और मशीनरी। तो प्लांट और मशीनरी एक बड़ा टर्म थी, इसके पास में हमारे पास में चार समूह थे, तो चार समूह में ये पूरा पैराग्राफ इसे दिया हुआ है। तो हमें आपको ये ध्यान रखना है कि प्लांट और मशीनरी कुछ नहीं बोलने में नॉर्मली हम फिफ्टी परसेंट Depreciation लगाएंगे। अब प्लांट मशीनरी में हमारा टैक्सी भी है, जहाज़ भी है, मोटर कार भी, बहुत सारे अलग अलग चीज़ें हैं हमारे पास में। तो ये कुछ बेसिक बेसिक चीज़ें हैं वो हम आगे शेयर करने जाएंगे। ये एक पूरा चार्ट बना हुआ है, इसको हम बरबली सर से निगाहों से देख सकते हैं। इसे याद नहीं करना, इसे रटना नहीं है। भाई आप इसे रटने जाओ या सोच लो कि मैं सारी चीज़ याद कर लूँ, तो सारी रेट इसमें इंपॉर्टेंट नहीं है। जो रेट इंपॉर्टेंस थी वो ऑलरेडी मैं प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुका हूँ आपसे। अब मैं बात करूँ तो मेरे यहाँ सम पॉइंट्स रिगार्डिंग प्रोविजन ऑफ Depreciation। अब देखिए प्लांट, तो प्लांट के अंदर एक चीज़ ध्यान रखिए, प्लांट के अंदर कभी भी आपका जो बिल्डिंग फर्नीचर फिटिंग्स है वो कभी भी शामिल नहीं होगा। प्लांट के अंदर मतलब प्लांट ही है जो मतलब जिससे कि हम प्रोडक्शन स्टार्ट करते हैं, उस प्लांट से यहाँ पर बात की गई है, ठीक है। यहाँ बिल्डिंग और फर्नीचर फिटिंग्स कोई ऐसी कोई चीज़ है तो वह इसमें शामिल नहीं होगी। अब इसके बाद में बात करते हैं कार की, तो कार के अंदर देखिए दो रेट है। नॉर्मली यदि यूज है तो उसका फिफ्टी परसेंट इंडियन कार के बारे में बताया गया है। यहाँ पर देखो फॉरेन कार के बारे में अलग कंडीशन है और इंडियन कार के बारे में अलग कंडीशन है। तो इंडियन कार के बारे में बताया कि नॉर्मली आप यदि यूज कर रहे हो उसका फिफ्टी परसेंट Depreciation लगाएगा, और यदि टैक्सी यूज कर रहे हो मतलब कॉमर्शियल यूज कर रहे हो तो एक तरह से आप उससे ज़्यादा यूज कर रहे हो, टैक्सी में कार ज़्यादा चलती है और नॉर्मल हम हाउस यूज में जब करते हैं तो कम चलती है। तो हम टैक्सी यूज कर रहे हैं तो थर्टी परसेंट है, ठीक है। नॉर्मल यूज़ से मतलब यहाँ पर हाउस यूज़ नहीं, सॉरी नॉर्मल यूज़ से मतलब है अपने बिजनेस में यूज़ करना, जैसे कि कोई आ रहे जा रहे हैं, ऑफिसर्स को दी हुई है, एम्प्लॉयज़ का आने जाने के लिए कार दी हुई है, तो उसे हम बोलते हैं बिजनेस यूज़। तो बिजनेस यूज़ के लिए आप नॉर्मल यूज़ मानेंगे उसे, उसमें रेट लगेगी आपकी फिफ्टीन परसेंट। और यदि आप टैक्सी यूज करते हो तो टैक्सी यूज मतलब आप केवल सवारी लेकर जाने का बिजनेस करते हो तब तो फिर आपको थर्टी परसेंट Depreciation आपको होगा। फॉरेन जो विदेशी कार है उनके बारे में कुछ बताया गया है आपको यहाँ पर कि कार इसमें देखिए परचेज करने की अलग अलग टाइम दी हुई है। यदि नाइनटीन सिक्सटी सेवन से नाइनटीन अट्ठाईस फरवरी नाइनटीन सेवेंटी फाइव है तो हम यह नॉर्मली यूज़ कर रहे हैं तो हम ये बात करेंगे कि हम उसकी मैक्सिमम जो कॉस्ट है फॉरेन से खरीदी हुई कार उसकी पच्चीस हज़ार ही मानेंगे। हम ये मानेंगे कार चाहे आपने उस टाइम के अंदर नाइनटीन सिक्सटी सेवन की बात करें तो उस समय ट्वेंटी फाइव थाउज़ेंड बहुत बड़ी अमाउंट हुआ करती थी। अब आपने उस समय शायद भले एक लाख में खरीदी हो ट्वेंटी फाइव थाउज़ेंड की मानी जाएगी। अभी रेट इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है कि ऑलरेडी इस तरह की जो कार है इतनी पुरानी यदि कार है तो लगभग खत्म हो चुकी होगी, तो ये आपके यूज नहीं आने वाली ज़्यादा है। जो लास्ट का ये रिसेंट यदि बात करूँ तो ए बी और सी आपका जो पॉइंट दिया हुआ है ये आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सी पॉइंट में बताया गया कि परचेजिंग आफ्टर एक अप्रैल 2001, तो 2001 के बाद में आज भी हम बात करें तो आज लगभग लगभग 20 साल हो गए हैं। तो अभी इससे ज़्यादा पुरानी कार आपको क्वेश्चन में दी हुई नहीं मिलेगी लगभग लगभग कि इससे पुरानी जो कार है वो लगभग बिल्कुल ख़त्म हो चुकी होगी या उसका Depreciation अलग अलग है, उसका डब्ल्यू डी बी जीरो हो गया होगा। तो इससे पुरानी कार के बारे में हम ज़्यादा रेट याद नहीं करनी, अभी हम याद करें तो वही चीज़ है कि नॉर्मली यदि यूज़ करते हैं, बिजनेस यूज़ करते हैं फिफ्टीन परसेंट और टैक्सी यूज थर्टी परसेंट, जो सबसे पहले आपको बताया गया था इक्वल टू इंडियन कार। तो फॉरेन कार और इंडियन कार में अब कोई डिफरेंस नहीं है। सबसे बड़ी बात क्या होगी कि आपके पास में फॉरेन कार यूज कर रहे हो या इंडियन कार यूज कर रहे हो, कोई डिफरेंस नहीं है। कब से? एक अप्रैल 2001 से फिफ्टीन परसेंट और थर्टी परसेंट Depreciation है। नॉर्मल यूज बिजनेस यूज कर रहे हो फिफ्टीन परसेंट, टैक्सी यूज कर रहे हो तो थर्टी परसेंट। अब देखो, अब एक फोर्थ पॉइंट हम ले रहे हैं यहाँ पर कॉमर्शियल व्हीकल्स। तो वाणिज्यिक वाहन हिंदी में बोलते हैं। कॉमर्शियल व्हीकल्स से मतलब क्या है, जो हैवी गुड्स कैरियर हैं, जो पैसेंजर व्हीकल्स हैं, उनको आप कॉमर्शियल व्हीकल्स बोलते हैं। जैसे आप बात करूँ जैसे आपकी जो ट्रक है वो इसमें आ जाएगा, ठीक है, बस हो गई वो इसमें आ जाएगी। तो जो सारे ऐसी चीज़ें माल को लेकर जाने का साधन है वो सारे इसके अंदर आएंगे। अब इसमें कौन कौन सी चीज़ें फिर भी जो शामिल नहीं है वो रहे, तो देखिए बस ट्रक तो शामिल नहीं, ट्रैक्टर भी माल ले जाने का काम था लेकिन उसे यहाँ पर शामिल नहीं करा। ट्रैक्टर को चलो प्लांट के अंदर शामिल कर रखा है। सड़क कूटने का इंजन है उसे भी यहाँ पर शामिल नहीं करा, उसे भी प्लांट के अंदर शामिल कर रखा है। तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें जो आपको लगता है कि यार ये लोड के लिए काम आती होगी, लेकिन उसको यहाँ पर हमने शामिल नहीं कर रखा है। अब इसमें क्यों नहीं कर रखा है ऐसा हम कोई क्वेश्चन अराइज नहीं करेंगे, क्योंकि एक बार इनकम टैक्स लॉ ने मान लिया कि नहीं इसे हम नहीं मानते तो फिर उसके बाद में हमारा कोई क्वेश्चन नहीं अराइज नहीं होता है। वहाँ पर भी एक, एक टीम होती है, कमेटी होती है, उन्होंने ये डिसाइड कर लिया कि हमें किन किन चीज़ों को कॉमर्शियल व्हीकल रखना है, तो फिर वो डिसाइड हो चुका होता है, उसमें हम आज आजा हेर फेर बदल नहीं कर सकते। तो बस और ट्रक है तो इस तरह चीज़ें थी तो कॉमर्शियल व्हीकल मान जाएगी, ट्रैक्टर, सड़क कूटने इंजन वगैरह इसमें नहीं आएंगे। अब देखिए यहाँ पर इस पर जो सबसे बड़ी बात है कॉमर्शियल व्हीकल पर जो रेट बताई गई है वो थर्टी परसेंट और फोर्टी परसेंट बताई गई है। कितनी बताई गई है? एक तो थर्टी परसेंट रेट है और फोर्टी परसेंट है। अब कब कब तो हम थर्टी परसेंट लेंगे, कब कब फोर्टी परसेंट लेंगे, वो देखिए फोर्टी परसेंट रेट है डब्ल्यू डी बी मेथड से। इसकी दो कंडीशन दी गई है कि आपने परचेज किया हो एक अक्टूबर अट्ठानवे से इकतीस मार्च निन्यानवे के बीच में और इसे यूज स्टार्ट कर दिया हो इकतीस ही निन्यानवे तक, तो मतलब ये उसी लास्ट के नाइन्टी एट नाइन्टी नाइन की बात की जा रही है ईयर की कि उन सिक्स मंथ्स में यदि आपने परचेज किया हो और उसके तुरंत बाद आपने इसे यूज स्टार्ट कर दिया हो तो फिर आपका Depreciation रेट हो जाएगा forty percent W D B method से। और इसके बाद फिर वापस यही नियम रूल दोबारा आया था कि एक जनवरी दो हज़ार नौ का आपने परचेज किया, उसके बाद में उसका स्टार्ट कर दिया हो यूज आपके आने वाले दस मंथ, सॉरी यूज स्टार्ट कर दिया आगे वाले नाइन मंथ्स के अंदर, नाइन मंथ्स मतलब एक दस दो हज़ार नौ से अब तक स्टार्ट कर दिया हो आपने।
तो फ़र्स्ट और सेकंड के अंदर यहाँ पर रूल्स बताए गए हैं आपको कब इसे यूज़ स्टार्ट कर दिया हो। तो ये भी आपको मतलब बहुत कम यूज़ आएगा क्योंकि ऑलरेडी बहुत पुरानी डेट हो चुकी है। जो सेकंड मेजर जो चीज़ है वो अभी तक भी हमारे पास में इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अभी तक तो दो हज़ार नौ के जो ट्रक वगैरह वो आराम से सड़कों पर आपको देखने को मिल जाएंगे, वो आराम से यूज हो रहे होंगे। तो जो ऊपर शामिल नहीं है उस पर थर्टी परसेंट Depreciation की रेट है। तो आपको देखो पहली बात तो ये है कि ऊपर वाली जो चीज़ें हैं वो दोनों सेंटेंस याद होना ज़रूरी है। क्यों याद होना ज़रूरी है? क्योंकि याद होना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आपके पास में आपके यहाँ बताया गया कि आपको थर्टी परसेंट Depreciation अलाउ होगा, बाकी सब पर रेस्ट, बाकी सारी चीज़ें जो यहाँ पर शामिल नहीं है। तो यहाँ पर कौन कौन सी डेट शामिल है कि ninety eight ninety nine year आया था, उसमें लास्ट के सिक्स मंथ एक दस अट्ठानवे से इकतीस तीन निन्यानवे, तो लास्ट के सिक्स मंथ की बात की जा रही है, उसने यूज भी स्टार्ट कर लिया इसी पीरियड के अंदर, तो आपको Depreciation अलाउ कितना होगा, फोर्टी परसेंट Depreciation अलाउ होगा। और अब बात की जाती है एक जून दो हज़ार नौ को आपने परचेज किया, उसके बाद में और उसके आने वाले नाइन मंथ्स के अंदर आपने उसे यूज कर लिया हो तो भी आपको Depreciation अलाउ होगा फोर्टी परसेंट। बाकी सारी कंडीशन आपको थर्टी परसेंट अलाउ होगा। यदि कोई डेट नहीं दी गई है तो आप सीधे सीधे रेट लगाओ कॉमर्शियल व्हीकल पर थर्टी परसेंट, जैसे अपन टैक्सी कार का यूज करते हैं वैसे ही माना गया है ऐसे भी। व्हीकल्स अदर देन कार और कॉमर्शियल व्हीकल्स है, जैसे एग्जांपल्स यहाँ लिए गए हैं कि हम इसमें कौन कौन सी चीज़ें शामिल करेंगे, जैसे स्कूटर हुआ, मोपेड हुआ, मोटरसाइकिल हुआ, एटीसी, इनमें पंद्रह परसेंट Depreciation अलाउ है। तो ये व्हीकल है, सामान्य व्हीकल है जो आपके ऊपर नहीं आ रहे हैं, दोनों के अंदर हमने शामिल नहीं किए हैं। जैसे इसमें एग्जाम्पल दिए गए हैं वही एग्जाम्पल हम याद रखिए, मेजर एग्जाम्पल यही है, स्कूटर है, मोपेड होगा, मोटरसाइकिल होगा, तो ये सारी चीज़ें तीनों चीज़ें हैं, इनके ऊपर आपको फिफ्टी परसेंट रेट से Depreciation लगाना है। सड़क ट्रैक्टर कूटने, जो ट्रैक्टर है सड़क कूटने का यंत्र है, इनको प्लांट माना गया, उसके ऊपर कितना परसेंट Depreciation लगाया गया, फिफ्टी परसेंट के प्लांट पर कुछ नहीं बोलने में हम फिफ्टी परसेंट Depreciation अलाउ करते हैं। अब ये एक टॉपिक खत्म हो गया। ये सारा जो टॉपिक था वो Depreciation रेट से संबंधित था। मैं ये नहीं बोलूँगा कि आप तुरंत ही याद कर ही लीजिए, जैसे जैसे आपको क्वेश्चन में जरूरत पड़े, जहाँ जहाँ आपको देखना पड़े तो इसे बार बार आप रिमाइंड कर सकते हैं, बार बार रिवीजन कर सकते हैं इसका कि कहाँ पर कौन सी रेट दी हुई थी। बहुत ज़्यादा अपन को याद नहीं करना है क्योंकि इतना याद रहता भी नहीं है और इतना यूज आते भी नहीं है चीज़ें। एग्जाम में हमेशा वही चीज़ पूछी जाती है जो वर्बली जो आपको नॉर्मली याद रह सकती है और याद रहना चाहिए। एडिशनल Depreciation, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देखिए एडिशनल Depreciation की कंडीशन है कि आपके पास में नया प्लांट और मशीनरी यूज में लिया हो तो आपको एडिशनल Depreciation होता है। पहले आप समझेंगे एडिशनल Depreciation होता क्या है। भाई क्या है कि आपको एक निश्चित रेट से, अ, बात की गई है, वो है रेट है ट्वेंटी परसेंट। वो रेट क्या है, ट्वेंटी परसेंट। यदि आप ध्यान से सुनेंगे, यदि आपने कोई भी न्यू एसेट्स परचेज करी है, कोई भी न्यू एसेट्स है वो प्रीवियस ईयर में परचेज करी और प्रीवियस ईयर के अंदर आपने उसका यूज स्टार्ट कर दिया है, जिस प्रीवियस ईयर में स्टार्ट किया, जैसे अभी प्रीवियस ईयर की बात करें तो अभी आपका प्रीवियस ईयर है वो उन्नीस बीस है, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए, आपका प्रीवियस ईयर यही तो है, ठीक है, क्योंकि असेसमेंट ईयर हमारा क्या चल रहा है, असेसमेंट ईयर चल रहा है हमारा बीस इक्कीस आपके एग्जाम के व्यू से।
तो हम बात करें इस प्रीवियस ईयर के अंदर आपने यदि कोई एसेट्स खरीदी है और इसी ईयर के अंदर आपने इसका यूज स्टार्ट कर दिया है तो आपको 20% एडिशनल Depreciation मिलेगा। क्या मिलेगा? 20% एडिशनल Depreciation। लेकिन ध्यान रखिए जो भी आपने मशीन प्लांट खरीदी है वो नया होना चाहिए, न्यू प्लांट मशीन होनी चाहिए। यदि आपने सेकंड हैंड या थर्ड हैंड खरीदी है तो वो आपको अलाउ नहीं होगा, मतलब पुरानी नीच एसेट्स नहीं होनी चाहिए। आपने जो भी प्लांट मशीनरी परचेज किया है वो नया होना चाहिए। सारी एसेट्स पे नहीं मिलेगा, केवल किसमें मिलेगा? प्लांट और मशीनरी मिलेगा। फर्नीचर पे नहीं मिलेगा, बिल्डिंग पे नहीं मिलेगा, मोटरसाइकिल पे नहीं मिलेगा, किसमें मिलेगा? प्लांट और मशीनरी पर मिलेगा। देखिए अब सबसे मेजर मेजर टॉपिक थे वो हमारे यहीं पर क्लियर हो गया क्या कि सबसे हमारा बस नया होना चाहिए, क्या होना चाहिए, प्लांट और मशीन होना चाहिए, एडिशनल Depreciation कितना मिलेगा, 20% मिलेगा और केवल एक टाइम मिलेगा। अब इसके लिए हमें कौन-कौन सी कंडीशन दी गई है उसके बारे में हम आगे चर्चा करते हैं। देखिए पहला टॉपिक वापस कि हमारे पास में जो हमने खरीदा है वो नया प्लांट होना, न्यू प्लांट और मशीनरी हो। Second, purchase in previous year हो और use start in same previous year हो गया हो। जैसे कि यहाँ पर बताया गया कि 19-20 आपका प्रीवियस ईयर है तो इसी ईयर में स्टार्ट हो जाना चाहिए उसका यूज। जैसे आपने ला कर रख लिया उसे, किसी भी कारण से आप उसे यूज नहीं कर पाए और यूज स्टार्ट किया है आपने उसका 20-21 में, तो आपको एडिशनल Depreciation अलाउ नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि आपने परचेज तो यहाँ किया था और यूज आपने यहाँ पर किया, तो यूज और purchase previous year same same नहीं होने के कारण आपको अलाउ नहीं होगा एडिशनल Depreciation। 19-20 जो प्रीवियस ईयर है आपका उसी में आपको परचेज किया है, उसी में आपने उसका यूज स्टार्ट कर दिया है, तब तो आपको वो एडिशनल Depreciation जो 20% है वो मिल जाएगा, चाहे किसी भी डेट को किया हो। जैसे यहाँ प्रीवियस ईयर की बात की जा रही है तो प्रीवियस ईयर का मतलब क्या हुआ, प्रीवियस ईयर से मतलब हो गया आपका प्रीवियस ईयर क्या, 2019-20। अब 2019-20 का मतलब हो गया कि एक अप्रैल, एक अप्रैल 2019 से लेकर बात की जा रही है 31 मार्च 2020 तक। तो इस ड्यूरेशन के अंदर कहीं पर भी, इस ड्यूरेशन में आपने कहीं पर भी आपने परचेज किया और इसी ड्यूरेशन में आपने उसका यूज स्टार्ट कर दिया है तो आपको 20% का Depreciation अलाउ होगा। बस इस दोनों डेटों के बीच के अंदर कहीं पर भी आप परचेज करो, किसी दिन आप यूज स्टार्ट कर दीजिए आप, ठीक है। Assessee shall be engaged in the production or manufacture of the article or thing, not service. देखिए यहाँ पर देखिए, यहाँ, आ, सबसे बड़ी चीज़ है कि हमने प्लांट और मशीनरी खरीदी, लेकिन प्लांट और मशीन हमने जैसे हॉस्पिटल के लिए लगाया प्लांट को, या फिर हमने लगा दिया होटल के लिए, तो आपको यहाँ पर अब एडिशनल Depreciation नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि ये जो इंस्टीट्यूट है, ये जो, जो बिजनेस है, ये सर्विस सेक्टर के बिजनेस है। जैसे होटल है तो होटल एक सर्विस सेक्टर का बिजनेस है, हॉस्पिटल हुआ सर्विस सेक्टर का बिजनेस हुआ। तो आपका जो प्लांट और मशीनरी है वो इस, उस पर्पज़ से खरीदा जाना चाहिए, उसमें यूज आना चाहिए कि उससे कोई आर्टिकल, कोई थिंग बनती हो, कोई वस्तु या पदार्थ का उत्पादन होता हो, उससे कोई चीज़ आर्टिकल बनती है, जैसे कोई बुक बन रही है, कोई बैग बन रहा है, कोई मोटरसाइकिल बन रही है, कोई फैन फैन बन रहा है, कुछ भी बन रहा हो, लेकिन कोई थिंग है वो बननी चाहिए, ना कि सर्विस होनी चाहिए। तो सर्विस के केस के अंदर हमें एडिशनल Depreciation अलाउ नहीं होगा यदि सर्विस वाले एरिया में आप करते हो तो। इसके बाद बताया गया आगे इसी में सेवा क्षेत्र सर्विस प्रोडक्ट इसमें इंक्लूड नहीं है, जैसे होटल, कंस्ट्रक्शन ऑफ बिल्डिंग, पुल, रोड्स, हीरो की कटाई हुआ है, पॉलिश हुआ, मुर्गी पालन हुआ, खनन कार्य, शिक्षण कार्य, अस्पताल रोग निवारण। तो इस तरह की जो बहुत सारी जो खनन कार्य, जो माइनिंग है, शिक्षण मतलब टीचिंग है, मुर्गी पालन हुआ, तो इस तरह के जो बहुत सारे सेक्टर्स हैं यहाँ पर आपको नहीं अलाउ होगा, यहाँ पर आपको अलाउ नहीं होगा। इसके साथ ही विद्युत उत्पादन जो क्षेत्र है वहाँ पर हमने प्लांट और मशीनरी है जहाँ स्थायी किस्त विधि फिक्स इंस्टॉलमेंट मेथड से हाथ स्वीकृत होता है, वहाँ पर भी आपको ये अलाउ नहीं होगा। तो इन क्षेत्रों के अंदर आपको अलाउ नहीं होगा। एडिशनल Depreciation केवल उत्पादन बढ़ाने के लिए दिया जाता है, इसलिए जहाज, वाहन, ऑफिसों के प्लांट, मशीनरी पर नहीं मिलेगा। जैसे मान लीजिए कोई प्लांट और मशीन लगा हुआ है लेकिन ऑफिस में लगा हुआ है, जैसे कैसे ऑफिस में कैसे प्लांट मशीन लगते हैं, जैसे आपकी कूलिंग लगा रखी है वहाँ पर, तो कूलिंग सिस्टम लगा रखा है, आपने एसी यूज नहीं करे, वहाँ पूरा कूलिंग सिस्टम, कूलिंग का लिए प्लांट लगा रखा है, तो आपके ऑफिस के यूज के लिए आ रहा है वो वहाँ पर, वहाँ पर किसी प्रोडक्शन नहीं हो रहा है, वहाँ पर आप वहाँ लोग बैठ कर जॉब करते हो, तो इस कारण वहाँ पर भी ये चीज़ नहीं मिलेगी आपको, एडिशनल Depreciation नहीं मिलेगा। तो ऐसे प्लांट मशीनरी जिस पर 100% कैपिटल एक्सपेंडिचर कटौती अनुसंधान वैज्ञानिक साइंटिफिक रिसर्च में अतिरिक्त कटौती नहीं मिलेगी। तो यहाँ पर ये बोला गया है कि कभी-कभी क्या होता है, आप इसे तो, इस पॉइंट को समझेंगे, पॉइंट नंबर फाइव फिफ्थ को। बहुत सारे बिजनेस अभी भी ऐसे हैं या ऐसे रिसर्चर्स हैं जहाँ पर ये अलाउ करेगा कि आपको 100% कैपिटल एक्सपेंडिचर अलाउ है। देखिए Depreciation की बात नहीं की जा रही यहाँ पर, 100% कैपिटल एक्सपेंडिचर अलाउ है, मतलब क्या, देखो दोनों चीज़ अलग अलग है। एक तो होता है कि आपने कोई कैपिटल एक्सपेंस किया और कैपिटल एक्सपेंस जब हम करते हैं तो उससे बनती है एसेट्स। क्या बनती है उससे? उससे बनती है एसेट्स। और एसेट्स पर हमें क्या मिलता है, एसेट्स मतलब कहाँ जाती है फिर वो बैलेंस शीट के अंदर, और उस पर हम पी एंड एल अकाउंट के लिए हम क्या लगाते हैं, Depreciation। ये एक चीज़ आप समझ में आ जाइए। कैपिटल एक्सपेंडिचर बोलते हैं कभी जब हम कोई एसेट्स खरीद रहे हो, और एसेट्स खरीदते हैं तो वो कहाँ जाती है, बैलेंस शीट में, और उसके ऊपर हम कितना क्या लगाते हैं साल भर में Depreciation लगाते हैं, जो कि हम पी एंड एल अकाउंट में नोट कर लेते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के अंदर नोट कर लेते हैं, या इनकम एक्सपेंडिचर जिसे हम बोलते हैं वहाँ पर नोट करते हैं। तो यहाँ पर बात की जा रही है कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या बनाता है, आपका एसेट्स बनाता है। लेकिन कुछ कुछ ऐसी जगह है जहाँ पर आप कैपिटल एक्सपेंडिचर करते हो तो गवर्नमेंट ने ये अलाउ कर रखा है, रिसर्च जहाँ जहाँ होता है, वैज्ञानिक जो रिसर्च होता है, साइंटिफिक रिसर्च होते हैं जहाँ पर, वहाँ पर ये अलाउ कर रखा है कि 100% आपको एसेट्स ना बनाकर सीधे सीधे 100% आपको पी एंड एल अकाउंट के अंदर एक्सपेंस के लिए अलाउ कर देते हैं।
सारी सारी अमाउंट आप कहाँ ले जाते हो, प्रॉफिट लॉस अकाउंट के अंदर लेकर चल जाओगे और वहाँ पर आप इसे क्या मान लोगे कि ये सारा सारा खर्चा क्या हो गया आपका, एक्सपेंडिचर हो गया। वापस से लेना, नॉर्मली जब कैपिटल एक्सपेंडिचर करते हैं तो उससे क्या बनती है, एसेट्स। एसेट्स बनकर कहाँ जाती है, बैलेंस शीट, उस पर क्या लगता है आपको, Depreciation, ठीक है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, कुछ रिसर्च वाले फील्ड के अंदर आप कैपिटल एक्सपेंडिचर करते हो तो उस पूरे को एक्सपेंस को उसी ईयर में अलाउ कर देती है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आपको कि आप पूरा एक्सपेंस आपको उसी ईयर में कहाँ लेकर चल जाइए, पी एंड एल अकाउंट के अंदर लेकर चल जाइए। पी एंड एल अकाउंट में आप लेकर चले गए, पूरा पूरा आपके लिए लॉस हो गया। इस केस में एडिशनल Depreciation आपको नहीं मिलेगा, आपको एडिशनल Depreciation नहीं मिलेगा। क्या कैपिटल एक्सपेंडिचर यदि आप एसेट्स बना रहे हो, बैलेंस शीट में लेकर जा रहे हो तो Depreciation मिल जाएगा, एडिशनल Depreciation मिल जाएगा। लेकिन किसी कारण से, जैसे साइंटिफिक रिसर्च के अंदर आपने कैपिटल एक्सपेंडिचर किया तो पूरा पूरा का उसी ईयर के अंदर आप कहाँ लेकर चल जाते हो, आप उसे पी एंड एल अकाउंट लेकर चल जाओगे, तो एसेट्स बनी ही नहीं, फिर एडिशनल Depreciation आपको मिलेगा भी नहीं। नेक्स्ट, पुरानी मशीनों पर नहीं मिलेगी, आपको पहले बता दिया कि नई मशीन ही आपके लिए होना चाहिए। सात पॉइंट दिया है, ऐसे air conditioner, air cooler, computer, प्रदूषण नियंत्रण मशीनें आदि जिसकी स्थापना फैक्ट्री में हुई है और उत्पादन में सहायक है, तो वहाँ पर एडिशनल Depreciation मिलेगा। देखिए air conditioner, air cooler, computer वगैरह ये सारी चीज़ें, ये सारी चीज़ें ऑफिस में भी काम आती हैं आपके, सारी सारी चीज़ें आपके। तो जो air condition, air cooler, computer, प्रदूषण नियंत्रण चीज़ें हैं ये आपके फैक्ट्री में भी होती है और आपके ऑफिस में भी होती है। यदि ऑफिस में यदि आप यूज़ करें तो आपको कोई प्रोडक्शन नहीं होता, इसलिए कोई एडिशनल Depreciation आपको अलाउ नहीं होगा। लेकिन आप इन सब का यूज़ कहाँ कर रहे हो, फैक्ट्री में यूज़ कर रहे हो, तो फैक्ट्री के अंदर और ये सब चीज़ें आपको हेल्प करती है प्रोडक्शन के अंदर, तो फिर आपको एडिशनल Depreciation यहाँ पर मिलेगा। रेट ऑफ एडिशनल Depreciation की बात की जाए तो ट्वेंटी परसेंट ऑन प्राइम कॉस्ट है, एक ही बार मिलेगा, केवल पहली बार मिलेगा, नई एसेट्स परचेज करने पर मिलेगा। जो रूल्स था एक आपको वन एटी डेज वाला रूल्स, उसे हम बोल देते कि आपने जब यदि प्रीवियस ईयर के अंदर एसेट्स परचेज करी हो और वन एटी डेज आपने यूज कर लिया है तो आपको पूरे वर्ष का Depreciation income tax according allow होगा, ठीक है। तो यहाँ पर ही वो नियम एप्लीकेबल है। यदि मान लीजिए आपने एक सौ अस्सी दिन से कम के लिए ही यूज कर पाए हो, आप उसे एसेट्स हो चाहे एक दिन के लिए यूज किया हो या चाहे वन सेवेंटी नाइन डेज के लिए यूज किया हो, तो आपको Depreciation रेट आधी हो जाएगी, मतलब ट्वेंटी परसेंट तक आपको टेन परसेंट रिबेट मिलेगी। बाकी जो टेन परसेंट है जो बैलेंस बचा हो आपको अपकमिंग जो नेक्स्ट प्रीवियस ईयर है उसके अंदर आपको मिल जाएगा, वहाँ पर आपको डरने की जरूरत नहीं है, वो उसकी छूट मिलेगी, ऐसा नहीं कि वो अब नहीं मिलेगा आपको, वो नेक्स्ट ईयर के अंदर मिल जाएगा। आगे बात करी गई है कि आंध्र प्रदेश, बिहार, तेलंगाना, पश्चिम बंगाल में बात की गई कि यहाँ पर जो एडिशनल Depreciation रेट है वो ट्वेंटी परसेंट ना होकर कितना है, थर्टी फाइव परसेंट है। तो यहाँ पर बात की जा रही है कि यहाँ पर जो आंध्र प्रदेश, बिहार, तेलंगाना, पश्चिम बंगाल है, यहाँ पर ट्वेंटी परसेंट रेट की जगह कितना है दिया हुआ थर्टी फाइव परसेंट। लेकिन ये भी कब, जब आपने परचेज किया हो एक अप्रैल दो हज़ार पंद्रह से लेकर और इससे पहले पहले एक अप्रैल दो हज़ार बीस से पहले पहले आपने परचेज कर लिया हो, यदि आपने ऐसा परचेज किया है तो आपको ये एडिशनल Depreciation की रेट थर्टी फाइव परसेंट मिल जाएगी। सामान्य ह्रास और अतिरिक्त दोनों एक साथ मिल सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आपको एडिशनल Depreciation मिल रहा है तो आपको नॉर्मल Depreciation नहीं मिलेगा, नहीं, दोनों मिलेंगे। सामान्य Depreciation जो मिलता है वो मिलेगा, मतलब एडिशनल जो Depreciation वो भी मिलेगा आपको, एक साथ मिल मिलेंगे।
जिस प्रीवियस ईयर में करे की गई है, जिस प्रीवियस में आपने एसेट्स परचेज करी है, उसी प्रीवियस ईयर में उसे सेल कर दी है तो एडिशनल Depreciation नहीं मिलेगा। ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। क्या क्या समझिए कि आपका एडिशनल, आपका जो प्रीवियस ईयर है वो 1920 है, इसी ईयर में आपने उसे परचेज कर ली, ठीक है, परचेज कर ली, ये परचेज कर लिया आपने, इसी ईयर के अंदर आपने उसे यूज भी स्टार्ट कर दिया, लेकिन किसी कारण से आपको वो एसेट्स पसंद नहीं आए और इसी ईयर में आपको सेल कर दिया, तो ऐसा सेल कर देने के ऊपर आपको नहीं मिलेगा, आपको जो अलाउ, ये अलाउ नहीं होगा है यहाँ पर, ठीक है। यदि एडिशनल Depreciation आपको यहाँ पर नहीं मिला, यदि किसी कारण से आप, मैं वापस से रिपीट कर देता हूँ कि कैश क्या हुआ था यहाँ पर, 1920 ईयर की बात किया जाए प्रीवियस ईयर में आपने इसी ईयर में परचेज किया और इसी ईयर में यूज भी स्टार्ट कर दिया, ठीक है, आपको एडिशनल Depreciation मिलना चाहिए था, लेकिन इसी ईयर में आपने सेल कर दिया, ठीक है, सेम प्रीवियस ईयर में आपने सेल कर दिया, मतलब आप उसे एक साल में नहीं रख पाए अपने पास भी, एक प्रीवियस ईयर में आपने ख-, खत्म नहीं होने दिया, तो फिर आपको, आपको एडिशनल Depreciation नहीं मिलेगा। यदि किसी भी कारण से मशीन का ब्लॉक बैलेंस नील या नेगेटिव हो गया हो तो एडिशनल Depreciation अलाउ होगा, तो भी एडिशनल Depreciation अलाउ होगा। मतलब ये क्या है, ये अभी आपको समझ में नहीं आएगा, ये टॉपिक जब हम क्वेश्चन सोल्व करेंगे, या कभी-कभी क्या होता है, जैसे आपको बैलेंस रखा हुआ था ब्लॉक, मतलब हम अभी ब्लॉक में काउंट करते हैं, ब्लॉक से मतलब 9 ब्लॉक हमारे बने हुए हैं, तो वहाँ की भी बा-, बात करी जा रही है। कभी-कभी आप किसी भी सिचुएशन मान लीजिए, मतलब आप ये मान लीजिए जैसे आपको ओपनिंग बैलेंस था, अ, एसेट्स का, मतलब बहुत सारी एसेट्स थी वहाँ पर, मान कर चलिए कि 10,000 रुपये की एसेट्स थी आपकी, ठीक है, और जब आपने इस साल जो एसेट्स जो सेल करी वो किसी कारण से वो एसेट्स पहुँच गए 12,000, मतलब प्रॉफिट के अंदर आपने सेल कर दी और वहाँ पर बैलेंस हो गया माइनस का 2,000 बैलेंस रखा हुआ है वहाँ पर, जबकि कोई चीज़ एसेट्स माइनस कभी हो ही नहीं सकती प्रैक्टिकली। आपको पता है कोई, अ, पॉकेट में आपके पास क्या हो सकता है, आपकी पॉकेट में 10 रुपये हो सकता है, 20 रुपये, 0 हो सकता है, 1 रुपया हो सकता है, लेकिन कभी कभी माइनस का 1 रुपया थोड़ा हो सकता है, माइनस का 10 रुपये थोड़ा हो सकते हैं, लेकिन ये कैलकुलेशन करने पर ऐसा नेगेटिव फिगर आ जाता है हमारे पास में। ये अभी आपको कम समझ आएगा, जब हम एग्जाम्पल सोल्व करेंगे तब समझ आएगा। तो ये बोलना चाह रहे हैं यहाँ पे, इतना सा आप ध्यान रखिए कि जो बैलेंस है, जो बैलेंस आपका बच रहा है वो मान लीजिए किसी कारण से नेगेटिव फिगर आ रहा है आपका, तो भी आपको एडिशनल Depreciation आपको मिलेगा। अब नेगेटिव फिगर आने पे उस साल में आपने कोई एसेट्स परचेज भी करी होगी तो उसके ऊपर प्राइम कॉस्ट में मिल जाएगा वो। अभी भी आपको कन्फ्यूजन नहीं होना है इससे कैसे मिलेगा कैसे नहीं मिलेगा, इसके लिए हमारे पास पर्याप्त एग्जाम्पल्स क्वेश्चन आएंगे तब हम इसको आगे सोल्व कर पाएंगे। तो यहाँ पर मैंने मेजर मेजर यहाँ रेट्स की बात करी है। एडिशनल Depreciation आ गया सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक था, आप एडिशनल Depreciation सबसे ज़्यादा फोकस करेंगे इस आज के चैप्टर के अंदर। और वर्बली जो इससे पहले जो पढ़ा है उसको वर्बली एक बार आप देख सकते हैं कि कहाँ पर कब कैसा कैसा यूज लेना चाहिए। जैसा कार की बात करी गई थी हमारे पास में, कॉमर्शियल व्हीकल्स की बात, कार के अंदर बताया गया था इंडियन कार और फॉरेन कार भी प्रेजेंट के अंदर सेम सिनारियो है। क्या क्या बिजनेस यूज़ कर रहे हो 15%, कॉमर्शियल यूज़ कर रहे हो तो 30%। और कॉमर्शियल व्हीकल्स की यदि बात करी जाए तो कॉमर्शियल व्हीकल्स की यदि बात की जाए तो वहाँ पर कुछ कंडीशन थी कि एक अप्रैल, सॉरी एक दस अट्ठानवे से आपने परचेज किया हो 39 तक, तो, अ, इकतीस तीन निन्यानवे तक तो आपको Depreciation के 40% मिलेगा। और ऐसे ही एक जनवरी 2009 के बाद में परचेज किया और 9 मंथ्स यूज कर लिया हो तो आपको 40% रेट होगी, नहीं तो 30% है बाकी सब पर। इस तरह से आपको प्लांट, अ, में ये बताया गया था कॉमर्शियल व्हीकल्स के अंदर ट्रैक्टर, सड़क कूटने के यंत्र वगैरह वो शामिल नहीं है, उसे हम प्लांट मानेंगे, वहाँ पर 15% Depreciation अलाउ होगा। तो इस तरह से आपका जो आज की क्लास है वो कंप्लीट होती है। इसके बाद कल मैं आपकी नेक्स्ट क्लास लूँगा। Thank you.